हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। यूपी पुलिस यानी कि उत्तर प्रदेश से पुलिस के लिए लगभग जो पोस्ट है वो साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पोस्ट आपको देखने को मिलेगा। तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आयु सीमा क्या होनी चाहिए, ELIGIBILITY क्या चाहिए और इसका SYLLABUS क्या है, मेरिट लिस्ट क्या है, ईच एंड एवरीथिंग आपको जो है इस वीडियो में मिल जाएगा। आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से मैं तीन सवाल पूछना चाहूँगा। सिंस आप यूपी पुलिस में अपने आप को जो है देखना चाहते हो तो तीन सवाल मैं आप लोगों के लिए पूछूंगा, यूपी पुलिस या फिर UP CONSTABLE जैसा समझो आप। देखिए पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए ये रहा, आपको ये बताना है यूपी का जो राजकीय पशु है, पशु के बारे में आपको बताना है राजकीय पशु क्या है। दूसरा सवाल आपसे ये रहा, राजकीय पक्षी क्या है। तीसरा सवाल आपके लिए ये रहा कि राजकीय फूल क्या है। तीनों नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा, आपके जनरल नॉलेज की भी टेस्ट हो जाएगी। अगर नहीं पता हो तो गूगल से जो है सर्च करके भी आप बता सकते हो। चलिए अब मैं सीधे आपको पीडीएफ के लिए और जो है लेकर चलता हूं। जो ऑफिशियल पीडीएफ है आप लोगों ने देख ली होगी, नहीं देखा है तो जाकर आप देख लीजिए। ये रहा ऑफिशियल पीडीएफ जो कि आप खुद से वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। ये रहा इनका वेबसाइट। चलिए अब बात करते हैं पोस्ट की। <clears throat> देखिए सबसे पहले जनरल कास्ट के लिए यानी कि यूआर अनारक्षित पद के लिए चौबीस हजार एक सौ दो पोस्ट है जनरल के लिए। अगर आप ईडब्ल्यूएस से आते हो तो छह हजार चौबीस पोस्ट है। अन्य पिछड़ा वर्ग से आते हो तो सोलह हजार दो सौ चौंसठ, अनुसूचित जाति से आते हो तो बारह हजार छह सौ पचास, अनुसूचित जनजाति से आते हो तो बारह सौ चार। तो टोटल पोस्ट कितने हो जाएंगे, साठ हजार दो सौ चौवालीस पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। याद रखिएगा आरक्षी नागरिक पुलिस के पद भर्ती हेतु पूरी पुरुष और जो महिला वर्ग हैं दोनों पात्र हैं, यानी कि मेल और फीमेल दोनों के लिए जो है भर्ती आई हुई है। अब डेट के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी आपको दे देता हूं मैं। सत्ताईस दिसंबर से ये ऑनलाइन होगा और अंतिम तिथि है सोलह जनवरी। अठारह तक जो है आप इसमें जो भी आपका गलती हुआ हो या फिर आप फी वगैरह देना चाहते हो तो अठारह तक दे सकते हो। फी कितना रहेगा, चार सौ रुपये निर्धारित किया गया है, चार सौ रुपये आपको फी देना होगा। अब राष्ट्रीयता ये भर्ती के लिए जो आवश्यक है, यहां से देख लीजिए, भारत का नागरिक हो यानी कि पूरे भारत से इस फॉर्म को भर सकता है कोई भी इंसान हो, पहली बात। दूसरी बात, तिब्बत शरणार्थी हो यानी कि जो तिब्बत से डिस्प्लेस होकर इंडिया में आके रह रहे हैं वो भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखिए, भारतीय उद्भव का ऐसा व्यक्ति जिसने भारत में अस्थायी निवास करने के अभिप्राय से पाकिस्तान, म्यांमार, श्रीलंका या किसी अफ्रीकी देश, Kenya, Uganda, Union United Republic of Tanzania, यानी कि यहां से अगर वो वापस आकर यहां रह रहे हैं इंडिया में, वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखिए, अब यहाँ पे क्या बातें कही है वो देख लो। भारत में विधि द्वारा स्थापित यानी कि भारत से मान्यता प्राप्त दसवीं और बारहवीं कक्षा अगर आपने पास की है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ देख लो, आवेदन करते समय अभ्यर्थी की उपेक्षित शैक्षणिक अर्हता अवश्य धारित होनी चाहिए, यानी कि जो सम्मिलित अपेयरिंग वगैरह है वो पात्र नहीं होंगे। क्लियर वाली बातें बता दी है, अपेयरिंग स्टूडेंट इसमें फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। अब देखिए कुछ और जानकारी यहाँ पे दी गई है।
अन्य बातों के समान रहने पे, यानी कि अगर दो बच्चे का मेरिट में सेम नंबर आ जाता है तो अगर किसी ने कंप्यूटर कोर्स करा है ओ, ओ स्तर का, तो उसे जो है यहाँ पे मान्यता दी जाएगी। प्रादेशिक सेना में अगर दो साल का जॉब किया है उसे मान्यता मिल जाएगी। एनसीसी वगैरह किया है तो उसे जो है मान्यता मिल जाएगी। उम्र सीमा की बात करें तो न्यूनतम उम्र सीमा 18 रखी गई है और अधिकतम 22 रखी गई है। तो जन्म तिथि 2000 से पूर्व और 2005 के बाद आपका डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए। फीमेल कैंडिडेट यानी कि महिला अभ्यर्थी की उम्र सीमा 18 मिनिमम रखी गई है और मैक्सिमम हो जो उम्र सीमा है वो 25 रखी गई है। किंतु अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी, एससी, एसटी के लिए जो केवल उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं उनको जो है यहाँ पे एज में जो है छूट देखने को मिलेगी। ओबीसी के लिए तीन साल और एससी एसटी के लिए पाँच साल का एज जो है छूट आपको देखने को मिलता है। अभ्यर्थी का चरित्र ऐसा होना चाहिए कि वह सरकारी सेवा में सेवा योजन के लिए जो है किसी भी प्रकार से प्रयुक्त हो सके। अब आगे देख लेते हैं वैवाहिक स्थिति। नियुक्ति के लिए ऐसा पुरुष अभ्यर्थी पात्र नहीं होगा जिसकी एक से अधिक पत्नियां जीवित हो, यानी कि आपकी अगर शादी हो गई है तो आपकी एक ही बीवी होनी चाहिए। अगर दो बीवी है, एक पहले मर गई है, या फिर देखो मैं थोड़ा सा यहाँ पे रूड होना नहीं चाहता हूँ, बस आपको समझाने के लिए ऐसी बातें कर रहा हूँ। अगर एक पत्नी मर जाती है तो फिर आप दूसरी शादी कर सकते हो। आगे देखिए, आगे देख सकते हो आप शारीरिक क्षमता के अनुसार जो है जो बात। अब देखिए भर्ती की प्रक्रिया कैसे होगी। यह चयन जो है उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी और मुख्य आरक्षी सेवा नियमावली 2015 के अनुसार लिया जाएगा, जो कि यूपी बोर्ड के वेबसाइट पर दे दिया गया है। लिखित परीक्षा का syllabus जो है हम लोग एक अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे मैं आपको ऊपरी ऊपरी बातें कर देता हूँ। लिखित परीक्षा होगी 300 अंकों की, इसमें दो घंटे का वक्त आपको मिलेगा और इसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, संख्यात्मक यानी कि मैथमेटिक्स आपसे पूछा जाएगा, रीजनिंग आपसे पूछा जाएगा। याद रखिएगा इस लिखित परीक्षा में डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, डेढ़ सौ प्रश्न यानी कि हर प्रश्न के लिए दो नंबर। अगर आपने नेगेटिव किया तो आधा नंबर आपसे काट लिया जाएगा, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे होगी। ये ऑफलाइन एग्जाम होगा, ऑफलाइन यानी कि आपको जो है ओ एम आर पर एग्जाम देना है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा, इस बात का खास ख्याल रखिएगा। सही प्रश्नों की संख्या, यहाँ पे जो है सारी बातें इन्होंने दे रखी है। तो अब देखिए मैंने आपको सारी बातें बता दी। अब देखो, अब बात करते हैं फिजिकली की, आई मीन फिजिकली ये क्या होता है, PHYSICAL की बात करते हैं। यहाँ से देख लो, शारीरिक जो PHYSICAL स्टैंडर्ड टेस्ट है पीएसटी, यहाँ से देख सकते हैं, सामान्य एवं अन्य पिछड़े वर्ग और अनुसूचित जातियों के पुरुष अभ्यर्थी के लिए जो उम्र सीमा है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर रखी गई है। हाइट आपका जो है एक सौ अड़सठ होना चाहिए। अब देखिए अनुसूचित जाति के पुरुष वर्ग के लिए जो है एक सौ साठ सेंटीमीटर रखी गई है, थोड़ी छूट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। सीना 79 बिना फुलाने पर, अगर आप इसे फुलाते हो तो 5 सेंटीमीटर जो है आप इसको फुलाकर एक्सपेंड करना होगा, 84 सेंटीमीटर तक लेकर जाना होगा। अगर आप अनुसूचित जनजाति से आते हो तो 77 सेंटीमीटर सीना बिना फुलाए हुए और हवा भरकर बिरासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए। यानी कि जो भी हो, आप कोई भी कैटेगरी से आते हो, पाँच सेंटीमीटर का सीना तो आपको फुलाना ही होगा। बात करते हैं ऊंचाई की।
तो सामान्य अन्य पिछड़े वर्ग अनुसूचित जातियों के लिए जो महिला अभ्यर्थी हैं उनकी हाइट जो है एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए और एक सौ सैंतालीस जो है अनुसूचित जाति की जो महिलाएं हैं उनके लिए। वजन जो है न्यूनतम 40 किलो, 40 किलो से कम हो तो फिर आपको यहाँ पे नहीं लिया जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं दौड़ की। तो पुरुष अभ्यर्थी के लिए जो है 4.8 लगभग 5 किलोमीटर जो है 25 मिनट में पूरा कर लेना है और महिलाओं के लिए 2.4 जो है 14 मिनट में आपको पूरा करना होगा। मोर देन सफिशियंट है, आराम से आप कर पाओगे। चयन एवं अंतिम योग्यता की सूची जो है बोर्ड द्वारा कोई भी प्रतीक्षा यानी कि वेटिंग लिस्ट जारी नहीं किया जाएगा, तो इसका ध्यान रखिएगा। अगर दो या दो से अधिक अभ्यर्थी के अंक समान हो जाते हैं तो ऐसे में जो है केवल एक ही अभ्यर्थी का जो है अर्हता का लाभ उसको मिलेगा। इसके बाद जो है अंक समान हो जाने पर क्या किया जाएगा, अधिक उम्र वाले को जो है यहाँ पे जो है एज के लिए जो है उन्हें कंसिडर किया जाएगा। तो ये बातें हैं। अब देखिए इसके लिए जो syllabus है उसकी वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, भूतपूर्व सैनिक के लिए भी वगैरह वगैरह के लिए छूट मिलेगी यहाँ पे, ठीक है। तो ये थी वीडियो। अब जो है syllabus का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डिटेल से मैंने समझाया है। और अगर आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर जो है इसके देखने हैं तो नीचे पी वाई क्यू जरूर कमेंट करें ताकि इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जा सके। वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है और अच्छा लगा है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके जय हिंद लिखें ताकि मुझे पता चल सके वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.